हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel A K education squad में स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज जो मैं लेकर आया हूं आपके लिए वो ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है sport current affairs के, ठीक है। खेल कूद संबंधी जो current affairs है उससे संबंधित हैं बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन। और उम्मीद करेंगे सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे लगेंगे। और डेली current affairs के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, क्रिकेट एशिया कप 2022 का आयोजन कहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये कहाँ पर होगा? तो ये होगा श्रीलंका में, ठीक है। और जो संस्करण की बात करें, कौन सा संस्करण खेला जाएगा, तो ये सोलहवां संस्करण होगा। और फॉर्मेट की बात करें, वैसे तो ये पचास ओवर का होता है, लेकिन इस बार जो है ये बीस बीस ओवर का टी ट्वेंटी गेम होगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, क्रिकेट एशिया कप 2022 का आयोजन कहाँ पर होगा? तो श्रीलंका में होगा, ठीक है। यदि पूछे कौन सा संस्करण ये खेला जाएगा, तो सोलहवां संस्करण खेला जाएगा। अगर जो बात करें किस फॉर्मेट में खेला जाएगा, तो ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इस बार खेला जाएगा, ठीक है। जो पिछली बार हुआ था अठारह में, वो हुआ था पचास ओवर का, ठीक है। अगला देखते हैं, क्रिकेट एशिया कप किसने कितने वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है, ठीक है। जो क्रिकेट एशिया कप होता है ये कितने वर्षों के अंतराल पर आयोजित होता है, तो ये प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर आयोजित होता है, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन, भारत के प्रथम स्नो मैराथन का आयोजन कहाँ पर हुआ है, ठीक है। भारत के प्रथम स्नो मैराथन का आयोजन कहाँ पर हुआ है, तो ये लाहौल स्पीति, ठीक है, लाहौर नहीं है, लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश में हुआ है, ठीक है। अगला है प्रश्न नंबर चार, फ्रेंच ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? रिपीट करता हूँ, फ्रेंच ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है राफेल नडाल ने, ठीक है। और ये राफेल नडाल कहाँ के हैं? स्पेन के हैं। और किसको हराया है? तो हराया है इन्होंने कैस्पर रूड, ठीक है, कैस्पर रूड को हराया है। और ये कैस्पर रूड जो है ये कहाँ के हैं? ये नॉर्वे के रहने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, याद कर लेना, ठीक है। जो रिपीट कर देता हूँ एक बार, फ्रेंच ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो राफेल नडाल ने जीता है। और किसे हराकर? तो कैस्पर रूड नॉर्वे को हराकर जीता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। प्रश्न नंबर पाँच है, फ्रेंच ओपन 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो ईगा सुयातेक सुयातेक ने जीता है, ठीक है। ईगा सुयातेक ने जीता है। और ये ईगा सुयातेक कहाँ की हैं? ये पोलैंड की हैं, ठीक है। और ये इन्होंने किसको हराया है, किसे हरा कर जीता है? तो कोको गॉफ को हराया है, ठीक है। किसे? कोको गॉफ को। और ये कोको गॉफ कहाँ की? ये अमेरिका की है, ठीक है। तो रिपीट कर देता हूँ, फ्रेंच ओपन 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इगा सुयातेक ने जीता है पोलैंड की, ठीक है। और हराया किसका है? कोको गाफ जो कि अमेरिका की हैं, इनको हराकर इगा सुयातेक ने ये खिताब अपने नाम किया है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर छः, महिला फीफा विश्व कप 2023 खेल की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ठीक है, प्रश्न नंबर छः है, महिला फीफा विश्व कप 2023 खेल की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा संयुक्त रूप से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड करेगा। और इसका जो संस्करण पूछे कौन सा होगा, तो ये नौवां संस्करण होगा, ठीक है। प्रश्न नंबर सात देख लेते हैं। टी ट्वेंटी टी ट्वेंटी राष्ट्रीय पैरा, सॉरी टी ट्वेंटी नहीं है, बीसवीं, ठीक है, बीसवीं राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ होगा? ठीक, ये होगा कहाँ पर हुआ है, इसमें फ़र्क जानिएगा, ठीक है। रिपीट करता हूँ, बीसवीं राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियन 2022 का आयोजन कहाँ होगा? ठीक है, तो ये होगा भुवनेश्वर उड़ीसा में, ठीक है। यदि बात करें कि कौन सा संस्करण होगा इसका, तो ये बीसवां संस्करण होगा। और इसमें जो कुल भारतीय जो हैं, भारतीय एथलीट जो हिस्सा लेंगे और उनकी संख्या कितनी होगी, 1200 संख्या होगी, ठीक है। और ये विभिन्न भारत के विभिन्न राज्यों से इसमें जो एथलीट होंगे वो हिस्सा लेंगे, ठीक है। प्रश्न नंबर आठ देख लेते हैं। आईसीसी क्रिकेट, ठीक, आईसीसी जिसका फुल फॉर्म होता है, आईसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है देख लीजिए, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिलिंग, ठीक है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल होता है और जिसे हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद कहा जाता है, ठीक है। अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन कौन सा देश, कौन से देश में होगा? ठीक है, तो ये क्या है, पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ होगा? तो ऑस्ट्रेलिया में होगा, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में होगा। और बात करें संस्करण की तो ये आठवां संस्करण होगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर नौ देख लेते हैं। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप विश्व कप 2024 का आयोजन कहाँ पे होगा? ठीक है, ये 22 वाला आयोजन तो अभी ऑस्ट्रेलिया में होगा। और जो <clears throat> आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप है, ठीक है, 2024 का, ये कहाँ पे होगा? तो ये होगा, ये होगा वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज और अमेरिका में होगा, ठीक है। प्रश्न नंबर दस देख लेते हैं। टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर होता है? तो ये प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर होता है। और जबकि फिफ्टी फिफ्टी ओवर की बात करें, यानी वनडे ओवर की, सॉरी वनडे गेम की बात करें तो एक दिवसीय जो मैच होता है यानी पचास ओवर का, वो उसका आयोजन जो होता है वर्ल्ड कप का, वो चार वर्षों के अंतराल पर होता है, ठीक है। तो टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन कब होता है? प्रत्येक दो वर्ष के बाद। और जो वनडे का, वनडे वर्ल्ड कप जो होता है, एक दिवसीय वर्ल्ड कप जो होता है, उसका आयोजन प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर होता है। और जबकि एशिया कप का भी दो वर्ष के अंतराल पर होता है, ठीक है। <coughs> चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह देखते हैं।
फ्रेंच ओपन और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो राफेल नडाल ने जीता है, ठीक है। जो फ्रेंच ओपन पुरुष एकल का खिताब और ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष एकल का खिताब 2022 का, ठीक है, दोनों जो है, दोनों पुरुष फ्रेंच ओपन और ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष एकल का खिताब सन 2022 में दोनों जगहों का किसने जीता है? राफेल नडाल ने जीता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। राफेल नडाल अभी तक कुल, राफेल नडाल अभी तक, ठीक है, अभी तक कहने का मतलब है जून जून जुलाई 2022 तक, ठीक है, जून जुलाई 2022 तक कुल कितने ग्रैंड स्लैम, सॉरी यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया है, ग्रैंड सन ये ससुरा कहाँ से आ गया, ग्रैंड सन, चलो इसको आप क्या समझेंगे, ग्रैंड स्लैम समझेंगे, ठीक है। ये यहाँ पे क्या लिखा है, ग्रैंड स्लैम, ठीक है, ग्रैंड सन नहीं लिखा है, वो बाई मिस्टेक हो गया, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, हम क्वेश्चन पे आते हैं अपने। राफेल नडाल अभी तक, अभी तक यानी जून जुलाई तक कुल कितने ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं, ये याद कर लेना, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये आ सकता है परीक्षा में, ठीक है। तो राफेल नडाल ने अभी तक 22 जो है ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं, जिसमें से 14 फ्रेंच ओपन हैं, दो ऑस्ट्रेलियन ओपन हैं, और जो है यूएस ओपन जो है चार हैं, और जो है विम्बलडन ओपन दो ग्रैंड स्लैम जीते हैं, ठीक है। चलिए कुल मिलाकर चौदह बाईस इन्होंने जीते हैं, ठीक है। राफेल नडाल ने कुल बाईस ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं अभी तक। प्रश्न नंबर तेरह देख लेते हैं। आईसीसी महिला विश्व कप, ठीक है, 2022 जो 50 ओवर का होगा, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जब टी ट्वेंटी की बात करी जाएगी तो वो बीस बीस ओवर का होगा, और जो ही मतलब विश्व कप की बात करी जाएगी, क्रिकेट विश्व कप की, तो उसमें पचास पचास ओवर वाले की बात करी जाएगी, ठीक है। तो मैं फिर भी लिख दिया हूँ यहाँ पे, आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ है, ठीक है। तो इसका आयोजन जो है आईसीसी विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ है, तो ये हो चुका है न्यूजीलैंड में, ठीक है। कहाँ हुआ है, न्यूजीलैंड में हुआ है। और यदि पूछे कि संस्करण कौन सा था ये, तो ये संस्करण था बारहवां, ठीक है। और यदि पूछ ले कि विजेता टीम कौन है, तो विजेता टीम थी ऑस्ट्रेलिया। अगर जो पूछ ले कि उप विजेता कौन था, तो बता देना आप इंग्लैंड, ठीक है। और यदि इससे हटकर अगर जो पूछ लेता है कि ऑस्ट्रे सर्वाधिक बार किसने ये खिताब जीता है, तो सर्वाधिक बार ये मतलब आईसीसी महिला विश्व कप का खिताब सर्वाधिक किसने जीता है, तो ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। और कुल सबसे ज़्यादा बार जीता है कितनी, सात बार यह खिताब अपने नाम किया है ऑस्ट्रेलिया ने, ठीक है। रिपीट कर देता हूँ क्वेश्चन, आईसीसी, क्योंकि एक क्वेश्चन में चार पांच क्वेश्चन बन रहे हैं इसीलिए रिपीट करता हूँ। आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ, तो ये न्यूजीलैंड में हुआ है। यदि पूछा संस्करण कौन सा है, तो बारहवां है। विजेता ऑस्ट्रेलिया, उप विजेता इंग्लैंड। और, और मतलब पूछ लेती ले कि मतलब सर्वाधिक बार किसने जीता है, तो ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, और कितने बार, सात बार, ठीक है, सात बार जीता है।
प्रश्न नंबर चौदह, टेनिस टूर्नामेंट, प्रश्न नंबर चौदह है, देख लेते हैं क्या है। प्रश्न नंबर चौदह, टेनिस टूर्नामेंट टाटा ओपन 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? ये देखो, ये ससुरा कौवा फिर आ गया मेरे रिकॉर्ड करते ही वीडियो, बड़ा दुखी किया है इसने, लेकिन इसको भी मज़ा आ गया है फिजिकल एजुकेशन पढ़ने का और मतलब करंट वगैरह। तो चलिए कोई बात नहीं, नेचुरल हैं ये लोग, यही हैं तभी हम लोगों को अच्छा लगता है, तो प्रकृति की देन है, जो कुछ अच्छा है, ठीक है। चलिए उनका भी हक है बोलने का, खेलने कूदने का। तो चलिए हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। प्रश्न नंबर चौदह है, टेनिस टूर्नामेंट टाटा ओपन 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो यह महाराष्ट्र भारत में हुआ है, ठीक है। प्रश्न नंबर अगला देख लेते हैं, प्रश्न नंबर पाँच पंद्रह है, दक्षिण एशियाई एथलेटिक्स महासंघ क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पर हुआ है? ठीक है, प्रश्न नंबर पंद्रह रिपीट करता हूँ थोड़ा। दक्षिण एशियाई एथलेटिक्स एथलेटिक्स महासंघ क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो ये नागालैंड भारत में हुआ है। यदि पूछ ले संस्करण कौन था, कौन सा था, तो ये छप्पनवां संस्करण था, ठीक है। प्रश्न नंबर सोलह देखते हैं, Under nineteen cricket world cup 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये एंटीगुआ में हुआ है, ठीक है, एंटीगुआ। और ये कहाँ है? वेस्ट इंडीज में हुआ है। और ये पूछ ले संस्करण कौन सा था, तो ये चौदहवां संस्करण था। और जो पूछे कि विजेता, तो भारत विजेता था, और उप विजेता की बात करी जाए तो इंग्लैंड उप विजेता था, ठीक है। थोड़ा इसको रिपीट कर देते हैं। अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? ठीक है, तो ये हुआ है एंटीगुआ वेस्ट इंडीज में, ठीक है, एंटीगुआ वेस्ट इंडीज में। और पूछे ये संस्करण कौन सा था, तो ये चौदहवां संस्करण था, ठीक है। यदि पूछे विजेता कौन है, तो भारत है, और उप विजेता इंग्लैंड है। चलिए प्रश्न नंबर सत्रह देखते हैं, चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है बीजिंग चाइना में, ठीक है, बीजिंग चीन में हुआ है। यदि संस्करण की बात करें तो चौबीसवां संस्करण था। और यदि बात करें कि मतलब <clears throat> सर्वाधिक पदक किसने जीते, तो सर्वाधिक पदक जीते हैं नॉर्वे ने, ठीक है। चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक में सर्वाधिक पदक किसने जीते हैं, तो नॉर्वे ने जीते हैं। और कुल कितने जीते हैं पदक नॉर्वे ने, तो ये सैंतीस यानी थर्टी सेवन पदक जो है जीत जीता है नॉर्वे देश ने, ठीक है। अगला देखते हैं <clears throat> प्रश्न नंबर अठारह, आईपीएल 2022 विजेता टीम कौन है? आईपीएल 2022 विजेता टीम कौन है? तो ये गुजरात टाइटंस है, ठीक है। और इसके विजेता टीम के जो कैप्टन थे वो हार्दिक पांड्या थे, और जो उप विजेता टीम रही है वो राजस्थान रॉयल्स रही है, ठीक है। और राजस्थान रॉयल्स के जो कैप्टन थे वो संजू सैमसन थे। और ये पूछे कि ये कौन सा संस्करण था आईपीएल का सन 2022 में, तो ये पंद्रहवां संस्करण था। और यदि पूछ ले कि किस जो आईपीएल का फाइनल है किस मैदान में हुआ है? तो ये नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, जिसे मोटेरा स्टेडियम भी कहा जाता है, तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम में इसका आयोजन हुआ था। और ये नरेंद्र मोदी स्टेडियम यानी मोटेरा स्टेडियम कहाँ पे है? तो अहमदाबाद गुजरात में है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस, सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है लखनऊ उत्तर प्रदेश में, ठीक है। सैयद मोदी, रिपीट कर देता हूँ, सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है लखनऊ उत्तर प्रदेश में। और जो इसमें पीवी सिंधु ने महिला एकल का खिताब जीत लिया है, ठीक है। पीवी सिंधु ने महिला एकल का खिताब जीता है। प्रश्न नंबर बीस देख लेते हैं, क्या है? फुटबॉल प्रतियोगिता, फुट, फुटबॉल <coughs> सॉरी फुटबॉल प्रतियोगिता एएफसी महिला एशिया कप 2022 खेल का आयोजन कहाँ पर किया गया? ठीक है, तो भारत में किया गया है। और संस्करण कौन सा है? ये बीसवां संस्करण था। और ये पूछे विजेता कौन है तो चीन है। और उप विजेता की बात करी जाए तो दक्षिण कोरिया है। इसको एक बार रिपीट कर देता हूँ, फुटबॉल प्रतियोगिता एफ सॉरी ए एफ सी महिला एशिया कप 2022 खेल का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये भारत में किया गया है, ठीक है। यदि पूछे कि ये संस्करण कौन सा था तो ये बीसवां संस्करण था। और यदि बात करी जाए कि विजेता टीम कौन सी है तो विजेता था चीन। और यदि उप विजेता की बात करें तो दक्षिण कोरिया उप विजेता था। और फ्रेंड्स, उम्मीद करेंगे सारे क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल पर यदि अभी भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, अपने यार दोस्तों में शेयर कर दीजिए, ठीक है। और डेली करंट अफेयर्स पाने के लिए आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि हमें चाहिए या नहीं चाहिए, ठीक है। आपके कमेंट पे मेरा अगला वीडियो निर्भर रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में कल फिर इस तरह के या किसी और तरह के। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।